आज की इस वीडियो में हम जानेंगे 80 एम्पियर Welding machine के ट्रांसफार्मर की Coil Winding के डेटा के बारे में। इस ट्रांसफार्मर के अंदर दो कोयल का इस्तेमाल किया जाएगा प्राइमरी के अंदर, दो ही कोयल इसके अंदर सेकेंडरी में इस्तेमाल की जाएंगी। और प्राइमरी की जो दो कोयल है इनका कनेक्शन भी सीरीज में रहता है, ये सीरीज में कर दी जाती हैं। और सेकेंडरी कोयल का दोनों का कनेक्शन सीरीज में रहता है। इस प्राइमरी जो एक कोयल होती है उसको हम जीरो से स्टार्ट करते हैं और 188 टर्न देते हैं और एक कोयल कंप्लीट हो जाती है। इसी तरह से एक और इसी प्रकार की कोयल बनाई जाती है, एक सौ जीरो से स्टार्ट करके 188 टर्न देते हैं और ये कोयल हमारी पूरी हो जाती है। इसी प्रकार हम दो कोयल सेकेंडरी के लिए बनाते हैं, जीरो से स्टार्ट करते हैं और उनतालीस टर्न देते हैं, एक कोयल बन जाती है। इसी तरह हम फिर दूसरी एक और कोयल बनाते हैं, जीरो से स्टार्ट करके उनतालीस टर्न देते हैं और दूसरी कोयल हमारी बन जाती है। ये सेकेंडरी कोयल्स हैं दो और ये प्राइमरी कोयल है। और सेकेंडरी में जो इस्तेमाल किया जाता है वायर गेज, वो पाँच नंबर एस डब्ल्यू जी होता है। ये डी सी सी वायर होता है एल्यूमिनियम का। इस ट्रांसफार्मर के अंदर डी सी सी वायर का इस्तेमाल करते हैं हमें इस, हम इसको वाइंडिंग करने के लिए। और प्राइमरी में जो हम इसका वायर गेज लेते हैं, बारह नंबर के वायर का इस्तेमाल करते हैं, ये भी डी सी सी वायर होता है एल्यूमिनियम का। और ये जो है ये प्राइमरी पर हम 220 वोल्ट एसी रहती है प्राइमरी, और सेकेंडरी जो ये 80 वोल्ट यानी कि 80 एम्पियर, 80 एम्पियर की रहती है सेकेंडरी। और अब हम इसकी कोर जो इसके अंदर कोर इस्तेमाल की जाती है उस पर आते हैं। इसके अंदर I type की दो कोर लगती हैं, जिनकी पहली I type की कोर जो होती है उसकी लंबाई छः इंच होती है, दूसरी I type की कोर जो होती है उसकी लंबाई पाँच इंच होती है, और इनकी चौड़ाई दोनों की बराबर होती है, एक दशमलव छः इंच, एक दशमलव छः इंच। तो ये दोनों I type की कोर इसके अंदर हम इस ट्रांसफार्मर को बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब हम इसके बॉबिन पर आते हैं। ये हमने एक आपको बॉबिन दिखाया समझाने के लिए, इसका डायमेंशन बताएंगे। तो इसकी जो ये वाली लंबाई रहेगी वो सात सेंटीमीटर रहेगी, और ये ऊपर को जो चौड़ाई रहेगी ये जो है चार दशमलव दो सेंटीमीटर इसकी रहेगी।
और इसकी ये वाली हाइट मान लीजिए हाइट या जो भी जोन सा भी ये वाला हिस्सा जो रहेगा ये पाँच सेंटीमीटर का रहेगा। तो ये हमने आपको बोबिन का डायमेंशन दे दिया, कोर इसके अंदर जो इस्तेमाल की जाएगी उसका डायमेंशन दे दिया, और इसमें जो वायर लगेगा वायर का एस डब्ल्यू जी वो हमने बता दिया, बारह नंबर पाँच नंबर। प्राइमर में कितने टर्न देने हैं, सेकेंडरी में कितने टर्न देने हैं, तो ये हमने आपको सभी बता दिया है। तो इस तरह से हम 80 एम्पियर वेल्डिंग मशीन के ट्रांसफार्मर की कोयल की वाइंडिंग कर सकते हैं।